कुछ कमेंट से मुझे पता चला कि शायद कई लोग dried fruits को फैट का सोर्स मानते हैं, मे बी शायद वो ड्राइड फ्रूट को नट से कंफ्यूज कर रहे हैं। खैर, इसे हमेशा के लिए क्लियर कर लेते हैं। अब ड्राई फ्रूट का मतलब है किसी भी फल का ड्राई रूप, यानी अगर मैंने इन अंगूरों को सुखा दिया तो ये रेजिन या kishmish बन जाएंगे। तो kishmish एक dried fruit है। Similarly dried fig, dates, apricot, dried berries वगैरह सब dried fruits हैं। और तुम्हें पता है फ्रूट फैट का नहीं, कार्ब और fiber का सोर्स है। और ज़्यादातर dried fruits लगभग 1-2% प्रोटीन, आधा फैट, 65-70 कार्ब, 6-7 ग्राम fiber और 250-300 कैलोरीज देंगे। लेकिन अगर तुम कोई भी नट उठाओ जैसे बादाम, काजू, अखरोट या मूंगफली, ये लगभग 50% फैट, 20 ग्राम प्रोटीन, ऑलमोस्ट इतना ही कार्ब, 7 ग्राम fiber और लगभग 600 कैलोरीज। तो मोटा मोटा nuts कैलोरीज में dry fruits का 2 गुना है। हालांकि दोनों nutritious हैं, लेकिन dried fruits sugar, fiber और micronutrients के सोर्स, वहीं nuts fat, protein, fiber और micronutrients के। ठीक, रिवाइज कर लो।